नाव एलकेजी क्लास हेलो हाव यू कैसे सभी चले आज हम अपनी शब्द लेखन का मैं आज आपको कुछ होंबग कर रहें का इंस्ट्रक्शन दे रही हूं आज अपना कुछ होंबग आप अपने घर पे कम्पीट करेंगे इस वीडियो के बाद ओके नाव ओपन यो बुक्स इस यू कैन सी बेटा यह आपकी शब्द लेखन की बुक है जल्दी से ओपन करेंगे अपने बुक्स को नाव बिटा सबसे पहले अब भी क्या करने आपको डेट डालने हैं ठीक है राइट हैं साइट में उपर की तरफ आपकी डेट डालेंगी पहले यहां पर ठीक है और उसके बार देखें आपने नर्सरी क्लास में भी किया होगा ना बाड़े एसे एनक जिनकी आइस साइट बीग होती है या किसी को आप कम नजर आता है वो उस करते हैं हमारे चश्मे तो उसको चश्मे बोला चाता है और साथ भी एनक बोलते हैं बाड़े एसे एनक ठ hina करेंगे हमारे जो डॉटिट ए हैं एसे एनक वाले डॉटिट वाले इन सभी को फिनिश करोगे सुन्दर सुन्दर राइटिंग में ओके एसे एदी के बाद एनक के बाद क्या आता है हमारा डेट डालेंगे पहले सबसे उपर चोटे ओ से ओखली ठीक है ओ-खै-ले-ई आप सर्फ इतना याद करेंगे फिलाल चोटे ओ से ओखली और इस तरह के से बोलकर आप अपने सारे वर्ड्स को डॉटिट जो आपके दिये है ना नीचे वर्ड्स इन सब को आप फिनिश करेंगे ओके ख्लास इस पे भी पहले क्या करेंगे आंटी बड़ी श्माइल से देख रही है आपको कि आप अच्छा काम करेंगे की नहीं करेंगे ठीक है ना तो आप सबसे पहले अपनी पेश पर क्या करेंगे डेट ढालेंगे और इस तरीके से बड़ा आउ होता है है हमारा दो मात्रा है न तो बड़ा हो गया है तो बड़े उसे औरत बोल के आप अपने सारे डॉटेट्स को फिनिश करेंगे बोल बोल कर ठीक है और रैटिंग शुद बी वेरी क्लियर फाइन बिटा और यह सब ही आपके homework pages हैं आपको यह सारे homework pages complete करने हैं ध्याम से ध्याम करेंगे आप लोग अपके लास नाओ आपका next page open किया है मैंने अब यहाँ पर भी same आपको क्या करना है you have to write the date ठीक है date mention करेंगे आप लोग अपनी उसके बाद आपको किसके पिच्चा नजर आ रही है यह yes अंगूर है यह खाते हैं न आप लो yes तो हम इसको क्या से बोलेंगे अंग से अंगूर और इस तरीके से बोलके अंग से अंगूर आप अपने सारे अंग से अंगूर को dotted वाले को complete करेंगे सुन्दर सुन्दर राइटिंग वे की क्लास